नमस्कार इसे मारी मौजूदगी अमबेटकर नगरजिले के थाना छेत्र जैदपूर के अंतरगत एक ग्राम सभा पड़ता है खालेजपूर डुहियां और आपसे बताते हैं यfzn में आपको जो व्यक्ती पांज से छय जो दिकाई दे रहे हैं इनकी तमाम समस्या है और आप से मीडिया का सहारा लेना प्रारंब कर दिये हैं और जानने का प्रयास करते हैं इनकी समस्या बिगत कितने दिनों से हैं और कितने दिनों से परसान है और इनको न्याय नहीं मिल रहा है कितनी बार सासन पर सासन का दर्वाजा खट खटा के ठख चुके हैं और जाने का प्रयास करते हैं आपका नाम क्या है मेरा नाम स्रीनात पाल है ग्राम खाइस पुडुहिया तासिल जलालपूर थाना जैदपूर जीला अंबेटकर नगर कानिवासी हूं सर क्या समेश्या हो रही है सर समेश्या है 2003 से 2003 में चक्रोट पट चुका था सर ग्राम सबाद और पटवाया जा चुका 2003 में 2011 में पटवाया में 25 में जहां पुराना चक मार था हम पर असा 5 कर ने का प्रавно करने परासनिया गया और परसों कर दिया गया प्थल लगा था पत्थल लेखिए वहां पर नायवतासिलार देखिए लगा चुके हैं इधर आई इधर आई इधर आई इधर नायवतासिलार चौदा चौदा को नायवतासिलार वारा जो सेम शिव मूर्ती सिंगे द्वारा जो है पत्थल लगवाए गया और यहां से ड्र लटा इधर जो चक्रोड बनवाए गया था अच्छा यह पत्थल अभी जल्दी यहां पर लगा है कि पहले कहीं और पत्थर नहीं यहीं पर पहले था इस समय कहां पर यानि आपके खेत में आपका आरोप है कि आपके खेत में मार्ग को घुटाया जा रहा है यानि कितने फुर्ट तक वो गए है कितने लट्टे तक गए हैं बताई पेड़ जो हमारे कि जाने पर था पेड़ के पास्चिम जो है नाली और चकमार्ण आपके खेत में घुट रहे हैं तो बिना परधान के अनुमत के नहीं न होगा परधान मौके पर हैं परधान अलेक पाल उनीकी साजित से क्यों कि परधान जो है चुनावी रंजीज के नाते हमारे पीछे पड़े हैं इसलिए करवार हैं तो आप इस्टे लिए हैं इस पर क कि कमिछने हमारा पेड़ क कमिछन में देख गर थे ग Pre जुलाई को हम कि रसाद मौरिया के भी दर्बार में उनके दर्बार में जाकर जो है धर भजा खटाया और वहां से जो है प्रतना पतराई तवसिल में तवसिल में आकर गूब bellति प्हुंड वहां जो है कंईした साभ को अठाएश सितंबर को कमिस्टर साभ के यहां भी प्रातनापर्दिय है उसकी हमारे पार फोटोकापी है वहां पर एक सीध में करने के लिए जो है आदेश दिया गया था लेकिन वह कुछ भी नहीं हुआ सरे सर यहां पर अन्याय हो रहा है मुझे पीरित किया जा रहा है क्योंकि यह भारती जंतापर्टी के जो है मंडल महामंत्री है इसलिए दबाव बनाकर हमारे खेत में करवाय जा रहा है अब मैं कहां जाओं मजाते हैं ठक गया मुझे जो है जब मैं अपना खेट जोतने आता हूँ दिखाए तो मुझे जो है दोडा लेते हैं मारने के लिए हमारा परवार क्या खाएगा हमारी माता जी को पुलिस वाले ने परसों जो है उठा कर फेंक दिया घाना जाइदपूर के पुलिस हमारे पास सब रिकारडिं कर देखै एक यहीं प्रसासन के हमें गरेका रहा है यह देट हरा है यह प्रासासन के लोग आप का साथ का रहे हैं प्रसासन का साथ गफार ओर है लेकपाल वही आहम भूम का निभा रहे हैं लेकपाल साहब यहां पर साइकड़ो 25 हो देखिए 2011 में साइकड़ो 25 हो चुकी है पूछी लिजी आरगाओं देखाए बसंता साहब 27-28 साथ 2011 को रिपोर्ट लगाए है कि चकमार तेढ़ा ना हो भी बाद ना हो देखिए इसके और भी जो है भी से चकमार हठाया जा रहा हटा दिया गया मुझस कि लोग कि sap obsessed सै फोले ना वालने बलाक वाले लिए नहीं कि मुझस पर अब को ब्लेक पर-द्र 2023 कर रहे हैं । मतलब कोट से आपको न्याय मिल रहा है यानि युश्टे मिला है लेकिन परसाथन और लिखपाल जो यह लोग नहीं साथ नहीं दे रहें नहीं साथ नहीं दें जबरदस्टी हमारे साथ करवाए जा रहा है पर्दान वे कह रहे हैं कि मैं मजबूर है क्या करूं मैं हमारे उपर उपर से दबावा रहा है हां हमारे उपर उपर से दबाव आ रहा है मैं करियां दो बार का पटा हुआ 2003 देखाए 2003 में और 2011 में पहले 2003 में बहुत पूर प्रधान दिनेश प्रताब और यह दोरी में एक किलियो मीटर को बनवाए थे उस गाउं से लेकर उस नदी के किनारे तक एदम सिधाई पर है और और इसके बाद जो है 2011 में राजस मतलब प्रधान थे उनकी आसा देवी प्रधान थी मतलब उनके पती जो है राजस परदान 2011 में से कार करवाये थे इसके जबरदर्स्ति चकमार को हटा कर तोड़ कर हमारे खेत में कर दिया गया हम देखिए बेबस हैं जोगी जी से प्रासना करते हैं कि हमारी पुका सुनी जाए यह योगी जी से आप मदद मांग रहे हैं यानि यह काना चाहते हैं आप निशले हिस्ते से ठक के आप यानि मुख जो कुए है मेरा साथ नहीं देने वाला है सरकार कहीं नहाँ हี सबका साथ सबका विकास सोचती है तो क्या आप कहना सब्सकर करते हैंeg कि यहां निचले पाइदान पेड़ लोग जबरदस्ती करवा रहे हैं इससे पर यानि जो शीच्टम से पटवा रहे हैं आपके जमीन में घुस रहे हैं यानि उल्टा कर रहे हैं इसमें मतल्स मुख्य मंतरी जी से आप कहना चाहें जो होगया है सब जो हो हैं क्योंकि मैं दोड़ते जोटे थक गया पाले तो नहीं थे इस्ट्रीम सहा बीबेग मिस्टरा जो आए थे जो है स्याम और चौहां तासिल्दार आकर नपवा गया है सीयो चक्बंदी विब्याग भी आकर नपवा गया है हम यह डियम साहब के गया है साथ तारी को देखिए वो जो है लिखते हैं यह साथ चोजाइद पूर क्रिपया उक्त पक्राण मामला ने आला है के आदेशा नु हुआ उसको तोड़ का इसके बाद भी हमारे खेत में घुस गए मतलब कोट की अहलना की गई देखिए सर तो इस पर जबरदस्ती काम करवाना कोट की कहीं ना कहीं बिरोध है सर वही एसडियम आदेश देते हैं कि मानी न्याले के आदेश का अनुपालन कराए जाए लेकिन हो जानी हो फ्रश जो है लोग्ता जारा कितने अंतले मतलब को हिस्टर्व है इसमें इसको है इस पर जो है इसमें तो जो हम लोग देखिए सभी लोग पूरा गाँ को जो है पूरा गाँ परेसान सर अच्छा उनसे लोग डरते भी है सर भाई भाजपाक नेता उनके पास बंदू को निकाल लेते मारने के लिए सर देखिए हमारा खेट जोतने नहीं दे रही है आप दिखा दीजिए से आपने वेदन कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है यह मामला जो है साइब मुक्यमंतरी जी तक जाए और आपका कार्य हो आप समझ सकते हैं कि यह पीडित गाओं के लोग हैं जो एक बेक्ति से बता रहे हैं एक बेक्ति से परसान है जिनका नाम आनन सिंग है और इनका यह भी कहना है कि समामले में बड़े बड़े अधिकारी तक सनलिपता है और उपर से दबाव बनवा करके इनका कोई कहीं सुन रही हो दो सनवाई नहीं हो रही है यहां तक कि इनका इन्ध-े कहना है इनका यह भी नऊपं की ठाणन जैथपूर आःब इस मांमले में लिवता उनका भी यियार्थ वेकि हैं कि दबाव Mouth यहां पे जब अरदस्ती की गई कोट का आप मान किया गया नयाय मांग रहे हैं और नयाय किसे मांग रहे हैं बरतमान मुख्यमंतरी अधितना थी होगी जिसे इनका यह भी काना है कि जो बिजयपी के मंडल अध्यच्छ हैं आनंद सिंह उनके द्वारा कहीं न कहीं पाल्टी क संद्धा सरकार की राजनीत्य बनवा करके इन लोगों की जमीन पर कहीं न कहीं अतिक्रमन किया जा रहा है जैबर्दस्ती जो है इनके खियतों में मार्ग को घुसाया जा रहा है हलाकि यहां पर बता रहे हैं कि स्राइकड़ो बार 25 होई स्राइकड़ो बार 25 होने के बाद भी इनको न्याय नहीं मिल रहा है फिर किसी नेक्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं तब तक लिए